ये खेल है बेहतर से बेहतरीन बनने का, ये खेल है जीरो से हीरो बनने का, ये खेल है चैंपियन बनने का। और इस खेल को बेहतरीन स्तर पर समझने के लिए मैं कर रहा हूं एक नई शुरुआत, छः महीने की comprehensive pre plus mains batch, यानी कि 2024 को टारगेट करने वाले स्टूडेंट्स हो जाएं बिल्कुल तैयार।
खेल खेल में, खेल खेल की, खेल खेल ये आ जाएगा।
ये खेल है बेहतर से बेहतरीन बनने का, ये खेल है जीरो से हीरो बनने का, ये खेल है चैंपियन बनने का। और इस खेल को बेहतरीन स्तर पर समझने के लिए मैं कर रहा हूं एक नई शुरुआत, छः महीने की comprehensive pre plus mains batch, यानी कि 2024 को टारगेट करने वाले स्टूडेंट्स हो जाएं बिल्कुल तैयार। Very good evening dear students, welcome to Adda247। This is your mentor Saurav Singh. I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं और आप सभी की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी, ऐसे उम्मीद करता हूं। और अभी आपने एक बेहतरीन सा टीज़र देखा, एक वीडियो देखा होगा और मुझे लगता है काफ़ी अच्छा लगा होगा आपको देख के, क्योंकि उसी शिद्दत से, जिस शिद्दत से आपको स्टडी प्लान बनाया हूँ मैं, छः महीने का स्टडी प्लान, ठीक उसी शिद्दत से वीडियो बनाया हूँ, बनवाया हूँ बैठ के। लेकिन हाँ, बहुत ही बहुत सारी उम्मीदें हैं मेरी खुद से और बहुत सारी उम्मीदें हैं मुझे अगले साल वाले एस्पिरेंट से। वो कहते हैं ना, जो ज़्यादा जो जो जागेगा, जो पहले जागेगा वो ज़्यादा पाएगा, ये फैक्ट है। तो मैं चाहता हूँ कि 2024 को जो टारगेट करने वाले स्टूडेंट्स हैं वो तैयार हो जाइए और कमर कस लीजिए और अपना शुरुआत, मतलब अभी से ही, मतलब आप उस जोन में चले जाइए कि आप 21 तारीख को जब बैच शुरू हो, क्योंकि 21 तारीख को शायद शाम वाम में मैंने बैच का एडमिशन बंद कर देना है, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि फिर नेक्स्ट डे बच्चा आए, सर मैंने तो आज ही एडमिशन लिया हूँ, तो that will like वो बहुत परेशान करता है फिर। तो मैं इस लेवल पे जा रहा हूँ इस बैच में, चैंपियंस reasoning बैच में 2024 के लिए। मैं चाहता हूँ सब लोग अपना रिसोर्सेज से लेके सब कुछ, माइंडसेट सब कुछ तैयार करके बैठ जाइएगा बैच में, ठीक है ना। चलिए शुरुआत करते हैं। सो, अभी फिलहाल कोई एग्जामिनेशन सामने नजर नहीं आ रहा। आरबीआई असिस्टेंट के लिए सुबह क्लासेस चल रही हैं, आपकी ऑलरेडी मॉक सीरीज चल रही हैं। तो हमने कहा कि इस वक्त में क्या किया जाए, तो हमने कहा भाई सबसे बेहतरीन एरिया तो पजल्स का है या सिटिंग अरेंजमेंट का है। एक काम करते हैं, पजल्स भी चर्चा करते हैं। तो ऑफकोर्स इस सेशन में जैसे कि आप puzzle puzzle हाइस्ट का नाम सुना होगा आपने, puzzle हाइस्ट में लगातार लेके आया करता हूँ मेंस एग्जाम के लिए। इस बार नहीं ला पाया because काफ़ी ज़्यादा ऑक्यूपेंसी थी और स्लॉट्स नहीं बच रहे थे। तो मैंने कहा ठीक है, puzzle हाइस्ट ला नहीं पा रहा हूँ, लेकिन आ, कुछ एक काम करते हैं, यहाँ पे ही कर लेते हैं। हमने मेंस का अलग से सीरीज चलाया दोपहर में, उसमें कोई शक नहीं, लेकिन एटलीस्ट पजल्स को लेके उसी का समझिए भाई यहाँ पे है, डीएनए सेम ही है, जैसे puzzle हाइस था वैसे ही समझिए puzzle सीरीज शुरू किया मैंने, puzzle सीरीज। और ये बिल्कुल मैं यहाँ पे सोच कोशिश करूँगा कि आपको बेसिक्स से चर्चाएं करूँ, मतलब आराम से चर्चा करूँ, ग्रेजुअली सवाल को लेके आगे बढ़ूँ, तो इस तरीके से बातें होंगी, ठीक है। बाकी फिर से हम लोग एग्जाम ओरिएंटेड काम तब करेंगे जब कोई सामने नोटिफिकेशन नजर आएगा, लेकिन जब तक एग्जाम ओरिएंटेड, जब तक एग्जाम को कोई नोटिफिकेशन नजर नहीं आता फ्रेश, तब तक हम लोग किसी टॉपिक को लेके उसको उसको एटलीस्ट तब तक एटलीस्ट ऐसा हो कि एक ही टॉपिक, लेकिन उस टॉपिक को इतना बेहतरीन कर लिया जाए कि आने वाले वक्त में उस टॉपिक में दिक्कत ना हो। जैसे पजल्स हर फन वाला टॉपिक है, मतलब हर परीक्षा के लिए कॉमन है, हर समय आता है, प्रीलिम्स मेंस हर जगह आता है, तो ऑफकोर्स पजल्स को उठा के खींच दिया जाए इसको। आइए शुरुआत करते हैं। सो, <clears throat> ये लिखा गया ना, from zero to hero and for all bank exams या इंश्योरेंस एग्जाम्स, तमाम एग्जाम्स, तमाम परीक्षाओं के लिए होगा, ठीक है ना। शुरुआत करते हैं, ठीक है। आइए, जो बच्चे हमारे चैनल पर नए हैं उन सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और लगातार बने रहिएगा। लगातार बने रहने से कुछ होता है, ये बात हमेशा बोलता हूँ मैं, हर दिन बोलता हूँ लगभग ये लाइन, इसका सच में इस्तेमाल कीजिए अपने जीवन में, हर लगातार बने रहिए, ठीक है। और ये कुछ बेहतरीन लेके आ रहा हूँ मैं, मतलब एक बड़ा स्टेप होगा मेरी तरफ से अपनी लाइफ में, मतलब अपने टीचिंग करियर में जो मैं करने जा रहा हूँ। नौ नवंबर को अनाउंस करूँगा कुछ, और वो अनाउंसमेंट इस चैंपियन reasoning के स्टडी प्लान से भी बड़ा अनाउंसमेंट होगा। वो अनाउंसमेंट मेरे लिए हिस्टोरिक अनाउंसमेंट होगा, इसलिए एक लाइन ऊपर लिखा हुआ है, आप पढ़ के भी थोड़ा सा हिंट, मतलब पता नहीं जो भी आप समझें उसको, मैं कुछ एलेबरेट नहीं करूँगा। अंत ही प्रारंभ है। और ये वाली जो बात, पूरी बात, एक एक बात जो यहाँ लिखी गई है ना, मैं सिर्फ इसको ही एलेबरेट कर दूंगा तो आपको बहुत मज़ा आ जाएगा उस सेशन में, क्योंकि ऐसा ही कुछ करने वाला हूँ। मज़ा क्या आएगा, आपके काम की चीज़ करने वाला हूँ, ऑफकोर्स कुछ से अलग नहीं करने वाला हूँ। नाइन्थ नवंबर नाइन पी एम, तो तैयार हो जाइए, अंत ही प्रारंभ है। अब देखते हैं ये प्रारंभ किस बारे में। ये चैंपियन reasoning के बारे में नहीं है, मतलब इतना बता सकता हूँ मैं, चैंपियन reasoning के इर्द गिर्द भी नहीं है ये बात। ये बात उससे भी अलग है, उससे भी बहुत बियॉन्ड है, बहुत ऊपर है, मतलब बहुत अलग है कुछ, जिसकी आप शायद कल्पना नहीं कर पाएंगे, ऐसा कुछ है ये, जिसकी कल्पना शायद मतलब एक साल पहले मैं भी नहीं कर पाता, या फिर कुछ महीने पहले मैं भी नहीं कर, अचानक से पता नहीं कैसे हुआ, मैं सोच रहा हूँ कर लेता हूँ, करके देखता हूँ क्या होता है, तो मैं अभी वो करने वाला हूँ। लेकिन वो नौ तारीख को अनाउंस करूंगा मैं आपको। मैं चाहता हूँ हर एक बच्चा अभी से ही सेट कर ले, जाके इवेंट नजर आ सकता है आपको Adda247 के चैनल पे, इसी चैनल पे आपको नजर आएगा ये इवेंट। अभी से ही जाके आप इसको क्लिक कर सकते हैं, मतलब इन the notification on कर सकते हैं इस चीज़ का, <laughs> ठीक है, ओके। <laughs> चलिए, मतलब ये मेरे champion reasoning book, champions reasoning rank, rank file, champion batch, मतलब उनसे ही बड़ा स्टेप है ये जो आप देखने वाले हैं नौ तारीख को नौ बजे, ठीक है। चलिए <clears throat> बाकी शुरुआत करते हैं। आज के सेशन में हम क्या चर्चा करने वाले हैं, तो आज के सेशन में हम पजल्स पे चर्चा करने वाले हैं। I will request everyone कि आप थोड़ा सा मतलब ध्यान से आप क्लास में बैठे हैं, आप सचेत होके, क्योंकि मैं बेसिक्स मतलब जो भी मतलब नो रॉ मटेरियल्स चाहिए वहाँ चर्चा शुरू करूँगा।
हम सभी जानते हैं कि हमारे इस वर्ष में लगभग परीक्षाएँ हो चुकी हैं। वैसे हम सभी लोग उम्मीद लगा के बैठे हैं कि एलआईसी की परीक्षा हो सकती है या फिर एसबीआई क्लर्क नजर आ सकता है। अभी आरबीआई असिस्टेंट का परीक्षा है, जो आपके अभी तक के पढ़े हुए जितने भी पढ़ा है आपने या फिर जो भी एग्जाम जो भी एग्जामिनेशन दिया है उसमें आपने शायद अपने आप को इन किया है या आउट किया है, उन सब का आउटकम आप लेके पहुंचेंगे आरबीआई असिस्टेंट परीक्षा में, जहां पे आपका अलग ही डिमांड है कि भाई आपको सवाल तो आता रहेगा, आपको अधिक से अधिक सवाल करने हैं, ठीक है ना। लेकिन इन सबसे बाहर मैं बात कर रहा हूँ फिलहाल। ऐसे ये जो सेशन आप देख रहे हैं, इस सेशन में वो बच्चे जो आरबीआई असिस्टेंट टारगेट कर रहे हैं या फिर जो अपकमिंग एलआईसी असिस्टेंट टारगेट कर रहे हैं, हम देख रहे हैं कि अगर आ जाए तो हम उसमें शामिल होने वाले हैं, या फिर एसबीआई क्लर्क, उन सब के लिए बहुत अच्छे से काम करेगा ये डिस्कशन जो भी हम कर रहे हैं। इस सीरीज में लगातार आप बने रहिएगा, आपको हर सभी बच्चे को काम आएगा। और जो 2024 टारगेट कर रहे हैं उनके लिए तो खैर काम आएगा ही आएगा। देखो एक बात समझना हमेशा के लिए, पजल्स एक ऐसा सेगमेंट है जो आपके मेंटल एबिलिटी को और एनालिटिकल एबिलिटी को साथ में चेक कर रहा होता है। Mental ability that means that ability जिससे आप चीज़ों को कंस्ट्रक्ट कर रहे होते हैं, और एनालिटिकल जो बात मैं कह रहा हूँ कि आपका एनालिटिकल एबिलिटी जो चेक करने की बात होती है वो है आपके स्टेट में जो आपके पैसेजेस हैं उसमें सेंटेंस को पढ़ के उसका कंक्लूजन निकालना और उसको पिरोना फिर उस पर प्लॉट पे, वो दोनों को साथ में चेक कर रहा होता है, ठीक है ना। हालांकि ये चैप्टर जो होता है पजल्स, ये वर्बल reasoning का पार्ट है, बिकॉज पैसेज में हमारे पास सवाल परोसे जाते हैं। इसके बहुत सारे पार्ट हैं। मैंने हमेशा डिफाइन किया है कि पजल्स हमारे पास दो तरह के होते हैं। एक ऐसा puzzle जहां पे सिर्फ दो वेराइटी का puzzle है, we have only two types. कोई पूछे आपसे कि what are the types of puzzles we have, ठीक है ना, what are the types of puzzle we have, तो आप उसको आराम से बोल सकते हैं we have only two types of puzzle. अगर बंदा सच में जानकार होगा तब तो बोलेगा कि हाँ भाई तुम सही बोल रहे हो। अगर जानकार नहीं है तो वो नाम गिनाना शुरू करेगा, पागल हो तुम, बकलोल हो तुम, तुमको नहीं आता है puzzle यार, puzzle का तो बहुत सारा टाइप होता है, तुम दो ही कैसे बोल रहे हो, आपको ऐसे बोलेगा वो। लेकिन अगर कोई पढ़ा लिखा सही में इस टाइटल को समझता है कि ये इसका मतलब क्या है, मायने क्या है, तो बता देगा आपके कि सिर्फ दो टाइप के puzzle होते हैं। एक, where we can fix one of the variable, where we can where we can fix where we can fix one of the variable, जहां पे हम किसी एक वेरिएबल को, जहां पे हम किसी एक वेरिएबल को फिक्स कर पाते हैं, ठीक है ना, जहां पर हम किसी एक वेरिएबल को फिक्स कर पाते हैं, मतलब ये पहला पॉइंट ध्यान रखिएगा। सेकंड, जहां पे हम किसी वेरिएबल को फिक्स नहीं कर पाते हैं, where we can't fix any variable, ठीक है ना। जहां पे हम या तो हम ऐसे कह सकते हैं कि भाई दो वैरायटी में कौन सा वैरायटी है भाई, तो पहला जहां पे हम किसी वेरिएबल को फिक्स कर पाते हैं और या तो हम किसी वेरिएबल को फिक्स नहीं कर पाते हैं, दो ही वैरायटी के पजल्स हैं, ठीक है ना। आपने आज तक जो ही सुना है puzzle के बारे में कि सर डे बेस्ड puzzle है, मंथ बेस्ड puzzle है, ऐसा puzzle है, वैसा puzzle है, हम अभी सारे वैरायटी के puzzle आपको दिखाएंगे भी, सवाल भी हम शुरू कर देंगे आज ही, हम क्वेश्चन भी चले जाएंगे बिकॉज हम बहुत लंबा डिस्कस नहीं करेंगे इस चीज़ में, क्योंकि आपको मैंने अभी रिसेंटली मैंने आपको बैक टू बेसिक्स में पजल्स के बारे में काफ़ी डिटेल चर्चा किया हमने, हर एक शब्द को समझाया मैंने वहाँ पे। लेकिन अभी मैं क्या कर रहा हूँ, सिर्फ आपको एक हल्का सा ग्लिम्स और दे रहा हूँ ताकि आपको याद आ जाए बैक टू बेसिक्स। आपने नहीं देखा है, जिनको जिन बच्चे ने, जो भी बच्चे ऐसे बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं जो सच में puzzle को बिल्कुल सुनने से जानना चाह रहे हैं, आप चैंपियंस बैच में शामिल भी होने वाले हैं, लेकिन आपको लगता है कि यार मैं तब तक पढ़ लेता हूँ थोड़ा सा, तो बिल्कुल पढ़िए। आप एक काम कीजिएगा, बैक टू बेसिक्स में पजल्स का लेक्चर उठा के देख लीजिएगा, दो घंटे समझाया हूँ पजल्स को। मैं बस यहाँ रिवाइज करा रहा हूँ थोड़ा सा ताकि आपको बिल्कुल अनभिज्ञ ना नजर आए आपको, <clears throat> ठीक है ना। So where we can fix one of the variable और जहां पे हम किसी वेरिएबल को फिक्स नहीं कर सकते, ये दो बात पहले बिल्कुल यहां पे सेट रखिएगा। और आपको लग रहा होगा ना कि ये बातें सिर्फ प्रीलिम्स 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 में काम आएंगी, गलत, एकदम वाहियात बात है ये। ये वो बातें हैं जो आपको सबसे खतरनाक क्वेश्चन के समय याद ध्यान रखना पड़ेगा, सबसे डेंजरस क्वेश्चन पजल्स का जो आपके सामने होगा ना, और तब अगर इस बात को आप ख्याल रखेंगे तो आप घबराएंगे नहीं, आपको पता होगा कि सवाल अटैक पे अटैक कैसे करना है। ये उस लेवल की बातें हैं, समझ रहे हैं ये बात। अगर मुझे प्री और मैं बाइफर्केट के पढ़ाना होता मैं लिखता हाँ देखो there are types of puzzles, box based, day based, month based, year based. नहीं, पहले ये समझिए ऐसे। अभी देखिए रिसेंटली हमारे पास आईपीएस पीओ मेंस का एग्जाम सामने से गुजरा, बहुत अलग अलग वैरायटी के पजल्स वहाँ पे नजर आए। कई बार ऐसा होता है कि आप उस puzzle को नाम नहीं दे पाते, जैसे कि एक आया था team formation based puzzle, team formation, आपने अगर एनालिसिस सुना हो तो आपको पता भी होगा टीम फॉर्मेशन। अब उसको क्या बोलेंगे आप, किस कैटेगरी में आएगा, डे बेस में आएगा, मंथ बेस में आएगा, किस में आएगा? किसी बेस में नहीं आएगा वो, किसी आधार पर उस puzzle को नहीं रख सकते आप। किस आधार पर रख सकते हैं? या तो इसमें रखें, मतलब इस, इस टाइटल के अंदर आ सकता है वो। Where we can fix one of the variable, where we can not fix one of the variable, any variable, है ना, तो उसमें आप इसमें आ जाएगा। लेकिन किसी day based, month based, year based है, floor based, floor plus flat based, classification, selection नहीं रख सकते आप उसको। थोड़ा सा सिलेक्शन की तरफ जा सकता है अगर हम लॉजिकली बात करें तो, लेकिन यहाँ पे आराम से आ जाएगा, ये स्टाइल के अंदर तो आ ही जाएगा, ये बातें हैं, ठीक है। चलिए, सो <clears throat> अब ये वेरिएबल वर्ड से क्या मायने है, इस वेरिएबल वर्ड के क्या मायने हैं, ये आपके में से बहुत सारे बच्चे सुने सर वेरिएबल क्या है, वेरिएबल क्या है, वेरिएबल क्या है। अब समझाता हूं मैं। What is variable here, क्या है वेरिएबल, वेरिएबल किसको कहते हैं?
What is variable? मतलब इसका मतलब ये समझाना चाह रहा हूं मैं यहां से, वेरिएबल क्या है। देखो कई बार क्या होता है, ऐसे आप कोई सवाल पढ़ रहे हो, उसमें दिया गया है कि सात लोग हैं और वो सात अलग अलग दिनों में सात अलग अलग शहर को जाते हैं। तो ये सात नाम बताया गया ना कि A B C D E F G, ये सात लोग हैं, ये सात अलग अलग शहर को जाते हैं और सात अलग अलग दिनों पे जाते हैं। तो मतलब Monday to Sunday, Monday to Sunday में ये अलग अलग शहर को जाते हैं भाई। तो लिख दिया उसने कानपुर, ठीक है ना, लिख दिया उन्होंने लखनऊ, लिख दिया उन्होंने इलाहाबाद, लिख दिया उन्होंने आगरा, लिख दिया उन्होंने पटना, ऐसे ऐसे करके लिख दिया उन्होंने, है ना, या फिर कुछ और, मतलब तीन दो पाँच हो गया, लिख दिया उन्होंने दिल्ली, उन्होंने लिख दिया गुड़गांव, ऐसे सात शहर के नाम बता दिया आपको वो। तो अब इसको हम कहते हैं डे बेस्ड puzzle, because यहाँ पे मंडे टू संडे की चर्चा की गई, तो आप फिक्स करेंगे इस वेरिएबल को। ये हो गया एक वेरिएबल, ये हो गया एक वेरिएबल, ये हो गया, ये सबको वेरिएबल बोलेंगे, एक वेरिएबल ये, एक वेरिएबल ये, एक वेरिएबल ये। इस लेवल पे क्लियर रहिए आप, ठीक है ना। तो we have this variable, we have this variable, we have this variable. Puzzles में जैसे ही आप यहां पे आते हैं कि where we can fix one of the variable, तो आपको मालूम होना चाहिए बस कि कौन किसको कहते हैं वेरिएबल और किस वैरायटी के, जब हम नाम के आधार पर टाइप्स को लिखते हैं, जबकि यहाँ पर ये सब टाइप हमारे पास होते हैं, तो उसे मालूम होना चाहिए कि किसको हम फिक्स कर रहे होते हैं। बस इतना मालूम हो तो आप puzzles में काम करना शुरू कर सकते हैं, ठीक है ना। So we have the questions as well, लेकिन हम चाहते हैं कि एक काम करते हैं, थोड़ा सा हम एक बार एक चर्चा और कर लेते हैं। हम डे बेस्ड puzzle में जाएंगे, डे बेस्ड में किन किन बातों का ख्याल रखना उस पर भी चर्चा करेंगे, लेकिन अभी हम फिलहाल मतलब आप कह सकते हैं इस सेशन को आप बैक टू बेसिक्स का ही एलेबोरेटेड वर्जन भी कह सकते हैं आप इसे, because जैसे हमने उसमें डे बेस्ड puzzle, ये बेस्ड puzzle, वो puzzle हमने समझाया था, फिर हमने क्या बोला था कि हर टाइप को हम अलग से डिस्कस करेंगे। तो हमने क्या कर दिया है, आज इस लेक्चर वन में हमने डे बेस्ड puzzle पर चर्चा करेंगे। डे बेस्ड puzzle को सॉल्व करते समय किन किन बातों का ख्याल रखना वो बातें कर लेंगे, फिर सवाल करेंगे, ठीक है। मुझे एक और ब्लैंक स्पेस चाहिए यहाँ पे, ठीक है। So now we should talk about the types of puzzles. अब हम यहां लिखेंगे types of puzzles on the basis of name, है ना। ये जो हम टाइप्स ऑफ puzzle लिखेंगे ये नाम के आधार पे ये होगा, ठीक है ना। ये किसके आधार पे होगा? नाम के आधार पे होगा, on the basis of name. So types of puzzle on the basis of name, क्या क्या टाइप्स है भाई हमारे पास? तो हमने कहा भाई सबसे पहला टाइप हम लिखते हैं हमेशा day based puzzle, day based दिनों पे आधारित puzzle. सेकंड कहते हैं हम मंथ बेस्ड, Month based puzzle. Third हमारे पास होता है, जिसको हम डिस्कस किया करते हैं, वो होता है year based puzzle. Year based puzzle और ईयर बेस्ड में दो वैरायटी बन जाता है, एक ईयर बेस्ड जहां पे बेस ईयर नहीं गिवन होता है और एक ईयर बेस्ड जहां पे नॉर्मली हमारे पास बेस ईयर गिवन होता है। दोनों सवाल में अलग अलग डिमांड है। सिर्फ ईयर बेस्ड रहेगा जहां पे ईयर्स की चर्चा की गई कि भले जैसे हमारे पास सात दिन दिए हुए हैं, यहाँ पे आठ महीने दिए गए हैं या नौ महीने दिए गए हैं, यहाँ पे वैसे हमारे पास सात वर्ष के नाम दे देंगे बस, तो वहाँ पे कोई कैलकुलेशन का एक्स्ट्रा काम नहीं होता है। हम क्लूज के आधार पर नॉर्मली हम कैलकुलेट करके सवाल सॉल्व कर लेते हैं। लेकिन ईयर बेस्ड puzzle में ही हमारे पास एक बेस ईयर कॉन्सेप्ट आता है कि बेस ईयर गिवन रहेगा सवाल में। जब गिवन होता है तो हमें डेट जो डेटा है वो कैलकुलेट करना पड़ जाता है। ठीक है, फोर्थ हमारे पास हुआ करता है सॉरी एक काम और, इससे पहले हम एक और चीज लिख लेते हैं यहाँ पे, month plus date based puzzle, month plus date based puzzle. अब देखो इसमें क्या होता है, मंथ प्लस डेट बेस्ड हमने लिखवाया है यहाँ पर, because normally हमें सवाल यही सॉल्व करने को मिलता है, लेकिन आजकल परीक्षाओं में, वैसे से परीक्षाओं में जो बहुत इनोवेटिव एग्जाम होते हैं, यहीं पे क्या आ जाता है कि sir month plus year based puzzle आ गया, डेट नहीं दिया वहां पे, दो ईयर का नाम दे दिया, उसमें तीन महीने दे दिया, कॉमन तीन महीने, दो वर्ष 1992 1993, दोनों वर्षों में अप्रैल जून और अगस्त। तो चार्टिंग तो वैसी बनेगी जैसे आपका डेट प्लस मंथ की बनती है, कॉमन आपने जो भी महीने दिए गए उसमें दो, दो डेट कॉमन रख दी गए वो रख दीजिए, वैसे सेम चार्टिंग बनेगी। अब हम आते हैं ईयर बेस्ड puzzle पे। अब ईयर बेस में भी हमारे पास सिंपल हो गया और एक बेस ईयर बेस्ड हो गया, पता होना चाहिए लेकिन इतनी बारीकियां मालूम होनी चाहिए आपको। फिर हम आते हैं पोस्ट बेस्ड puzzle पे। Then we have sixth floor based puzzle, ठीक है। सेवेंथ लिख लेते हैं यहाँ पे हम लोग, फ्लोर प्लस फ्लैट बेस्ड, दिख रहा है ना ये जगह, ठीक है, floor plus flat based puzzle, ठीक है। ये हमारे पास वन टू सेवन है, ठीक है। <clears throat> यहां लिखता हूं बाकी। एट्थ हम जंप करेंगे, अब पोस्ट हमारा हो गया, फ्लोर हो गया, फ्लोर प्लस फ्लैट हो गया। Then we must talk about classification puzzle और सिलेक्शन बेस्ड puzzle, ठीक है ना। उससे पहले कि हम एक और बात करेंगे, नहीं कर लेते हैं इसके बारे में। Classification puzzle, ninth is selection and tenth is box based. Box oblique stake भी कह सकते हैं आप इसको। ग्यारह हमारे पास जो है उसको कहेंगे हम कंपैरिजन, ये हमारे वैरायटी ऑफ पजल्स हैं। आप में से जितने भी वैसे स्टूडेंट हैं जो 2024 टारगेट कर रहे हैं, फिर अपकमिंग अपकमिंग अभी नॉर्मली अभी तक ना बहुत ये वीडियो किन के लिए है, मतलब मैं नहीं चाहता कि सभी वैसे वो बच्चे जो ऑलरेडी पारंगत हैं पजल्स में वो इस वीडियो को देखें, मैं चाहता ही नहीं हूँ। लेकिन ये वीडियो वो स्टूडेंट बिल्कुल मिस ना करे जिसको बस उसने देखा है ऊपर ऊपर 2023 में परीक्षाओं में हल्का हल्का शामिल हुआ, ऐसे बहुत ही मजबूती के साथ जकड़ के पढ़ाई नहीं किया उसने। उसने किसी ने कह दिया कि तुम एक काम करो, हम बता रहे हैं तुमको, मॉक लगाओ, परीक्षा देने जाओ, अरे हो जाएगा। तो ऐसे किसी गजोदर भैया से मिल लिया अगर उस बच्चे ने और ऐसे ऊपर पर पढ़ के चला गया, ऐसा नहीं होता। अब सिंपल सी बात है, स्कूल में क्या करते थे आप, आपके एग्जाम से पहले टर्मिनल एग्जामिनेशन हुआ करते थे आपके स्कूल में, या बोर्ड एग्जाम है, तो ऐसे हवा में थोड़ी चले जाएंगे आप, जैसे वहाँ पे पढ़ के जाते बस वैसे ही पढ़ के जाना है परीक्षा में। जो इतना शिद्दत से पढ़ेगा उतना बढ़िया करेगा, सिंपल सी बात है। ठीक है ना, क्लियर है? ओके चलिए, तो ये हमारे पास वैरायटी ऑफ पजल्स हैं। किस आधार पे? On the basis of name, नाम के आधार पे हम पजल्स को इतने कैटेगरी में बांटते हैं। अगर इतने कैटेगरी में आप ऑलरेडी बहुत स्पष्ट हो चुके हैं, आप क्लूज को लेके बहुत क्लियर हैं, तो आप मतलब क्लू को कैसे इंटरप्रेट करते हैं, कैसे उसका मतलब निकालते हैं, कंक्लूजन निकालते हैं और उसको कैसे सेट करते हैं, किस वाले वैरायटी ऑफ पजल्स में किसको फिक्स करते हैं। बिकॉज हमारे पास सर आपने बताया कि सर दो ही वैरायटी ऑफ puzzle होते हैं, एक तो इसमें फिक्स कर सकते हैं किसी, किसी एक वेरिएबल को या किसी को नहीं फिक्स कर सकते हैं। तो मैं जिसको इसको सर्कल कर रहा हूँ समझिए कि उसको हम फिक्स कर सकते हैं किसी एक चीज़ को। जैसे हमारे पास जितने जिसके जो नाम रखेगा उसी को फिक्स कीजिएगा। डे बेस्ड puzzle में डे को फिक्स कीजिएगा, मंथ बेस्ड puzzle में मंथ को फिक्स कीजिएगा, मंथ प्लस डेट में मंथ और डेट को फिक्स कीजिएगा, मंथ प्लस ईयर है तो मंथ प्लस ईयर को। कल को कुछ और दे दिया, मतलब उसने दिया क्या, तो ईयर और डेट दे दिया मान लो, दो वेरिएबल सिर्फ, ऐसा कुछ भी, तो उसी को फिक्स कीजिएगा। ईयर बेस्ड में ईयर को फिक्स करेंगे आप, पोस्ट बेस्ड में पोस्ट को फिक्स करेंगे आप, फ्लोर में फ्लोर को करेंगे, फ्लोर प्लस फ्लैट में फ्लोर प्लस फ्लैट को करेंगे। क्लासिफिकेशन में एक थोड़ा सा बात होता है, मैं इसको गहराई से जब हम क्लासिफिकेशन डिस्कस कर रहे होंगे यहाँ पे, तो हम क्लासिफिकेशन के बारे में और भी गहराई से बताएंगे किसको फिक्स करना है। वैसे नॉर्मली अगर पूछेंगे आप मुझसे तो हम यहाँ बोलेंगे आपको सिर्फ नामों को फिक्स करना होता है नॉर्मली, हम एक लाइन में समझा देते हैं आपको। और डेटा पे अगर इसमें डेटा इन्वॉल्व किया गया है, तो एक आध एक आध वेरिएबल ऐसा है जो डेटा के बारे में बात कर रहा है, तो डेटा को फिक्स कीजिएगा, बस ये बात ध्यान रखिएगा। सिलेक्शन बेस्ड में हम जिसकी संख्या कम होती है जिस वेरिएबल की, उस वेरिएबल को फिक्स कर रहे होते हैं। बॉक्स बेस्ड में हम किसी को फिक्स नहीं करते हैं, तो मतलब ये हमारा स्टार मार्क है, ठीक है ना। बाकी हमारे पास सारे के सारे जो सेगमेंट है उसमें हम फिक्स कर पाते हैं, ठीक है। जिसको मैंने वाइट ऐसे कर दिया है समझिए सर्कल, वो आप याद रखिएगा कि ये आपके पास वैसे हैं, इसको आप अलग से हेडिंग डाल के लिख सकते हैं भाई इसमें हम किसी न किसी वेरिएबल को फिक्स कर पाते हैं, बॉक्स बेस में हम किसी को फिक्स नहीं कर पाते हैं, ना ही कंपैरिजन में किसी को फिक्स कर पाते हैं, ठीक है ना। कंपैरिजन तो बहुत सिंपल puzzle होता है, वैसे तीन नंबर का आया करता है, SBI PO की परीक्षाओं में भी आप देखोगे प्रीलिम्स में आपको ये एक सॉरी तीन तीन नंबर का दो दो नंबर का नजर आया किसी किसी शिफ्ट में, ठीक है। <clears throat> तो ये टाइप्स ऑफ puzzle हैं। और ओके <clears throat> शुरुआत करें।
चलिए पहला सवाल रख रहा हूं, लेकिन उससे पहले एक और हल्का सा इंफॉर्मेशन कि डे बेस्ड puzzle में किन बातों का ख्याल रखना है। जब आप डे बेस्ड puzzle सॉल्व कर रहे होंगे तो इसमें सवाल का लहजा क्या होगा, पढ़िए। यहाँ पर बोला गया कि seven person A B C D E F G they applied for exam on different days starting from Monday to Sunday. Monday से लेके संडे तक वो काम मतलब किसी एग्जाम के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। Then but not in the same order, simple सी बात है। इसमें हम किसको फिक्स करेंगे, सिर्फ दो ही वेरिएबल, एक तो फिक्स हो गया और एक आपको नाम इसमें सेट करना है, दैट्स इट। इस तरह के सवालों में मतलब डे बेस्ड puzzle में किस बात का ख्याल रखना है, सिर्फ इकलौता एक बात का ख्याल रखिएगा। जैसे उसने बोला ना starting from Monday ending on Sunday, तो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. But do not think like this. ऐसे चार्टिंग करेंगे आप इसका, ऐसे चार्टिंग करेंगे फटाफट, पूरा लिखने की जरूरत नहीं है कि मंडे पूरा लिख रहे हैं, सैटरडे ऐसे लिखना है, नहीं नहीं, आपने ऐसे M T W T H ऐसे करके आप डिफ्रेंशिएट कर चुके हैं इसको, ऐसे लिस्टिंग कर लिया आपने। इस बात का ख्याल रखिएगा, मान लो कोई एलिमेंट आपका है जैसे पी, वो यहाँ पे आया संडे को, बोला गया क्यू इज, और एक जगह पे भाई पी यहाँ पे आ रहा है, दो संभावनाएं बनी हैं। बोला गया Q is immediately after P, Q is immediately after P, तो इस पी के बाद गलती संडे के बाद मंडे आता है प्रैक्टिकल दुनिया में, तो उसको ऐसे क्यू मत कर दीजिएगा कि पी के बाद तो क्यू यहाँ आ जाएगा, ये मत कीजिएगा। This is the only lesson जो मैं मुझे डे बेस्ड में स्पेसिफिकली बताना चाहिए, मुझे लगता है आपको। बाकी इस केस में वहाँ क्या होगा, क्यू यहाँ आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, फिर पी कहीं और था तो उसके जस्ट नीचे, लेकिन पी अगर लास्ट में है और बोला गया Q is immediately after P, तो आप ऐसे नहीं कर सकते, मतलब ये सिस्टम नहीं चलेगा। मतलब कई बच्चों को इनिशियल स्टेज में नहीं मालूम होता है, ऐसा नहीं होता है कि वो नॉर्मल लाइफ में जोड़ते हैं, उनको लगता है कि हाँ हाँ ऐसे कर सकते हैं तो कर देते हैं, तो ऐसे मत कीजिएगा। This is the only thing. बाकी ये सबसे बेसिक puzzle होता है डे बेस्ड puzzle. सो यहाँ से चर्चा शुरू करते हैं, बिकॉज इसमें हम फिक्स भी कर पाते हैं, बहुत ज़्यादा डेटा नहीं है इसमें होता है, इसमें डेटा बेस्ड कोई बात होता नहीं है, डायरेक्टली फिक्स करना होता है, वर्ड टू वर्ड कर सकते हैं आप इसे, बट ट्राई कीजिए खुद से। पहला सवाल स्क्रीन पे ये रहा। हाँ, डेट प्लस स्लॉट बेस्ड, हाँ भी कराया भी तो था आपको क्लास में सवाल, वही बोल रहा हूँ, उसमें और भी कुछ चीज़ें ऐड की जा सकती हैं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है।
चलें, <clears throat> आई थिंक इतना समय काफ़ी होगा। मैं पूरा दो मिनट रुक गया हूं आपके लिए कि चलो आप आराम सुकून से सॉल्व करो, कोई दिक्कत नहीं है। सवाल में बोला गया सात लोग हैं और वो सभी लोग अलग अलग परीक्षाओं के लिए अप्लाई कर रहे हैं जो भी है, और अपने पास जो मंथ सॉरी जो डे फिक्स करने को दिया गया है वो मंडे टू संडे दिया गया, राइट, स्टार्टिंग फ्रॉम मंडे बोला गया था, परफेक्ट। तो हमारे पास सेवन यहाँ पे इस तरह से रोज़ हम यहाँ पे बना लेंगे, चार पाँच छः सात, ठीक है, Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday and Sunday, ठीक है। एक हमेशा बात ध्यान रखिए, पूरे पजल्स और सिटिंग अरेंजमेंट में कुछ क्लूज आपके पास डायरेक्ट होंगे। सबसे पहले कुछ क्लूज क्या होंगे, डायरेक्ट मिलेंगे आपको, और कुछ इनडायरेक्ट क्लू मिलेंगे। एक तो इस बात को ख्याल रखिएगा, direct clue and indirect clue, जो डायरेक्टली नहीं बता रहा हूँ कुछ आपको, लेकिन हाइड करके बता दे रहा हूँ आपको कुछ। और दूसरी तरफ आता है कि <clears throat> कोई भी ऐसा क्लू जो कि डायरेक्ट हो और फिर उसमें लिंक करने वाला क्लू मिल रहा हो, तो शुरुआत करने के लिए सबसे बेनिफिशियल क्लू वो होगा, सेकंड जो मैंने बताया। थर्ड सिचुएशन कि आपके पास कुछ भी डायरेक्ट क्लू है ही नहीं सवाल में। डायरेक्ट क्लू मतलब कि कुछ फिक्स कि हाँ भैया ट्यूसडे को ये वहां जा रहा है, नहीं ऐसा कुछ नहीं। फिर आपको क्या दिखाई दे, बड़े गैप वाले क्लू को आप सबसे बड़ा हथियार बना सकते हो उस केस में। आप फिलहाल इस सवाल में देखते हैं क्या हो। सबसे बड़े गैप वाले क्लू को तब हथियार बनाएंगे आप जब आपके पास कोई भी डायरेक्ट क्लू नहीं दिख रहा है। इनडायरेक्ट क्लू के तौर पे आपको बड़े गैप वाले क्लू को सबसे बड़ा इंपॉर्टेंस देना पड़ेगा, उससे कनेक्शन जुड़े हुए जो क्लू होंगे वो आपका सेकेंडरी आपका काम हो जाएगा उसको कनेक्ट करने का। फिलहाल यहाँ पे आते हैं, कहा गया सी अप्लाइड ऑन वेंसडे। अब इस क्लू से शुरुआत करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इस बात की पुष्टि तब होगी जब हम देखें कोई क्लू या तो सी के बारे में चर्चा कर रहा हो या तो वेंसडे वेंसडे से कनेक्शन रखता हो। बिकॉज सिर्फ सी नहीं, ये वेंसडे भी हमारे लिए भाई वेरिएबल के बारे में, वेरिएबल के एलिमेंट कौन कौन, तो ये भी एलिमेंट और ये भी एलिमेंट। डे एक वेरिएबल है और डे के भाई Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday, सातों के साथ तो हमारे पास एलिमेंट हो गया उस वेरिएबल के। सी हमारे लिए एलिमेंट, तो सी या वेंसडे के बारे में कनेक्शन जो भी रखता हो क्लू आपके काम का है। अगर ऐसा कुछ बात हो रहा हो तो बहुत बढ़िया है। हमने देखा भाई सी के बारे में यहीं पर चर्चा है, इससे डी आएगा और डी से ही कनेक्टेड, यहाँ पे दिख रहा है कुछ कुछ बात हो रहा है, चलो इसको स्टार्ट कर लेते हैं। तो C applied on Wednesday, that mean C का तो भाई डायरेक्ट क्लू है बिल्कुल, सी हमने रख दिया यहाँ पे लाके। उसमें D applied for three days after C, that means कि थ्री डेज आफ्टर सी का मतलब गैप ऑफ टू।
अब यहाँ पे कुछ बच्चे पूछेंगे सर गैप ऑफ टू कैसे, क्लियरली बता देता हूँ आपको भाई। जब बोलता है थ्री पर्सन आफ्टर तो गैप ऑफ टू होता है, बोलेगा फोर पर्सन आफ्टर तो गैप ऑफ थ्री होता है, five person after gap of four होता है। जितना बोलेगा उससे एक कम गैप होता है। क्यों? बिकॉज थ्री में ना थर्ड पर्सन ये होता है काउंट करना है, या फिर गैप देखिएगा तो गैप एक दो और तीन ऐसे काउंट कर लीजिए आप, ज़्यादा तकलीफ है तो, ठीक है ना। सो, जब भी बोलेगा या फिर बिफोर होता है, यहाँ पे बिफोर होता है तो भी मतलब थ्री परसेंट बिफोर तो gap of two, N minus one gap वहां रख देना है आपको, ठीक है ना। चलिए तो हमारे पास डी आ चुका है। बोला गया E and D are applied on adjacent days. Adjacent day मतलब क्या होता है? अगल बगल। हमेशा ध्यान रखिए एडजेसेंट, नेबर, नेक्स्ट, बिसाइड, ये तमाम शब्द आपको सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए दे दिया दिए जाते हैं, मतलब आपको कंफ्यूज और साथ ही साथ आपको संभावनाओं को पैदा करने के लिए देते हैं आपको वो, कि आप मल्टीपल आपका, अब आपका ड्यूअल नेचर हो जाएगा। बोलेगा भाई डी जो है ना वो, सॉरी जो ई है ना वो डी के एडजेसेंट डेज में करता है। डी के एडजेसेंट कौन? ठीक ऊपर और ठीक नीचे वाला। अगर हॉरिजॉन्टल लाइन में कुछ काम कर रहे होते हैं हम तो, तो ठीक दाहिनी और ठीक बाईं ओर वाला पर्सन सीट जो होगा वो एडजेसेंट हो जाता है। वैसे यहाँ पे एडजेसेंट ये भी है और एडजेसेंट ये भी है, कहाँ पे करेंगे? तो हमने कहा हमें क्या पता, हमने कहा भाई यही तो संभावना है इस बात की, भाई यहाँ भी रख सकते हो, यहाँ भी तो हमने संभावना ले लो एक बात की। हमने कहा कोई और कहानी है क्या? बोलता है B applied three three person before E, तो यहाँ से भी हो जाएगा, यहाँ से भी हो जाएगा। हमने कहा एक काम करो, डी यहाँ रखो, एक बार अपना जो है वो ई यहाँ रख लो और एक बार आप यहाँ रख लो। क्या करोगे इसमें, इसी को इसमें इसी को बोलते हैं प्रोजेक्शन को पैदा करना। अब यहाँ से प्रोजेक्शंस आपके सामने आ चुकी हैं, ठीक है ना, <clears throat> ठीक है। बोल रहा है कि B applied three percent before E, B applied three percent before E का मतलब क्या है? गैप ऑफ टू और बी यहां पर गैप गैप ऑफ टू और सॉरी यहां पे तो सी आएगा ना, गैप ऑफ टू और बी यहां पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखो इसको बोलते हैं वेरीफाइंग क्लू। इसको क्या कहते हैं? Verifying clue. The number of persons applied between B and D is same as the number of persons applied between C and G. बहुत ध्यान से इसको इस्तेमाल कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्या बोलता है? जितने लोग बी और डी के मध्य में हैं, जितने लोग बी और डी के मध्य में उतने ही लोग सी और जी के मध्य में हैं। तो सी और जी और सी और जी, यहाँ पे सी और जी के लिए दो संभावनाएं बन गई, हमने कहा ठीक। इसमें आते हैं बी और डी में जितने लोग हैं, तो हमने कहा एक दो तीन लोग हैं, उतने ही लोग चाहिए सी और जी के मध्य में। तो सी अगर यहाँ है ऊपर तो नहीं जा सकते हम लोग, एक दो तीन, जी यहाँ पे आ जाएगा। इस केस में हम जी नहीं प्लॉट कर पा रहे हैं, हम आगे वाला क्लू पढ़ते हैं क्या बोला गया। F applied before A, F जो है वो ए के पहले होगा, तो भाई इसमें हमारे पास एफ जो है वो ए के पहले होगा, यहाँ तो सेट हो गया सब कुछ। इसमें हमारे पास जी को लेकर संभावनाएं हैं, एफ ए के पहले होगा, जी यहाँ रखा तो एफ ए के पहले होगा, यहाँ पर रखा तो भाई एफ जो है ए के पहले होगा। इसमें मतलब एफ तो टॉप पे आएगा ही आएगा, इसमें कोई शक नहीं है। अभी देखते हैं क्या आगे बोला गया। A neither applied on Tuesday nor Friday. A जो होगा वो ना ही ट्यूसडे को ना ही फ्राइडे को अप्लाई करेगा। जब यहाँ पे नहीं करेगा तो भाई जी कहाँ जाएगा फिर तो, मतलब सी के हिसाब से जी यहाँ पर, सॉरी है ना। एक मिनट, एक मिनट, हमें लगता है हमारा आंसर मिल चुका है हम लोगों को, आंसर तो मिल ही चुका है, बाकी देखा जाएगा, ठीक है ना। <clears throat> तो A neither applied on Tuesday nor Friday, हमारे पास ए यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, तो ए को आप यहाँ रखेंगे। और गलती से आपने निगेटिव को इंपॉर्टेंस देखिए कितना, निगेटिव को कितना इंपॉर्टेंस होता है। A neither apply on Tuesday nor Friday, A Tuesday या फ्राइडे को होगा नहीं। और जबकि बताया गया कि ए जब फिर तो यहाँ पे ए को मंडे को रख पाएंगे आप, बोला गया ए जो है उससे पहले एफ आने वाला, पॉसिबल ही नहीं, that means ये गया आपका तेल लेने, ये अब करेक्ट हो चुका है। मैंने कोशिश किया है कि डिस्कशन में आपको हर एक पहलू को पूरा समझा दिया जाए कि देखो कौन सा क्या काम है, कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। अब जो मतलब बच्चा पहली बार सुन रहा हो, समझ रहा हो, वो भी समझ जाए कि मैटर क्या है, किसको क्या कहते हैं। जैसे कि ये जो लाइन था आपका, ये वाला, इसको बोलते हैं वेरीफाइंग क्लू। ये बहुत काम का चीज़ होता है, ये आपके अमूमन क्वेश्चन के मिड में या फिर अंत की तरफ इसका इस्तेमाल होता है। जब कुछ बना चुके हो आप सवाल को, कुछ कंस्ट्रक्ट हो गया हो तो ही ये काम आता है। आप कभी भी ये नहीं पाएंगे सवालों को सॉल्व करते समय कि वेरीफाइंग क्लू आपको इनिशियल स्टेज में इस्तेमाल कर लिया आपने, कभी नहीं होगा ऐसा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकेंड सेट ऑफ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे रख रहा हूँ, सिक्स टू टेन, ये रहा आपका। एम डी सिंह लिख रहे हैं, खुद पढ़ रहे हैं या पढ़ा रहे हैं? अभी मैं पढ़ रहा हूँ यार, क्या बात कर रहे हो आप। आपसे भी कई बार पढ़ा हूँ मैं, एम डी सिंह आपसे भी पढ़ा हूँ मैं कई बार ना, पढ़ता रहता हूँ मैं आपसे अभी भी, कैसे भूल गए आप। E P F O S S A का फेज टू का बताइए, ठीक है।
<clears throat> चलिए, लगभग लगभग सिमिलर क्वेश्चन ही है, आप कह सकते हैं इसे। Seven person P Q R S T U V buy laptop in the online store on different days of the week starting from Sunday to Saturday, but not necessarily in the same order. अच्छा, puzzle की एक और खासियत होती है, कई बार बच्चे डर जाते हैं कि सर इतना बड़ा पैसेज, जो इनिशियल पार्ट होता है ना पैसेज का, मतलब जो आपके सवाल का, वो अमूमन आप 10-15 सेकंड में उसको फैच कर चुके थे, बहुत आराम से 10-15 सेकंड में उसको आप समझ जाते हैं कि हाँ भाई क्या है, कितना ही बोल रहा होगा ये, तो उसको बहुत जल्दी आप बिल्ड कर सकते हैं। मतलब, मतलब उसको इस पार्ट को आप पहले से पता है कि डे, देखिए एक, एक झलक में सवाल ऐसे देखना शुरू किया था, डे बेस्ड puzzle है, क्या करना भाई, तो Sunday, Sunday to Saturday fix करना है। आपने ऐसे उठाया और ऐसे कर लिया, ठीक है ना, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. इसमें उन्होंने कहा संडे से स्टार्ट करो, starting from Sunday ending on Saturday बोल दिया, तो ऑफकोर्स आप ऐसे स्टार्टिंग करेंगे, इस बार संडे से स्टार्ट करेंगे सैटरडे पे एंड करेंगे। पहला क्लू कहता है कि V buys on Thursday, V जो है वो थर्सडे को कुछ बाई करता है। हमने कहा ठीक है, वी के थर्सडे कहाँ है, यहाँ पे, तो वी यहाँ पे सेट हो गया अपना। चलिए आगे बढ़ते हैं, कोशिश करेंगे ऐसा क्लू मिल जाए जो वी से कनेक्शन रखता हो। हमारे पास वेरीफाइंग क्लू जो है आई थिंक वही लग रहा है कि ऐसे हमारे पास सेम टू सेम हो रहा है कुछ। बोल रहा है कि the number of person buys before U is same as the number of person buys after V. ये चलो सिंपल है, कोई बड़ा गैप वाला वेरीफाइंग क्लू नहीं है। तो अगर नीचे से दूसरे तीस, अगर नीचे से एक दो तीन तीसरे स्थान पे, एक दो तीन तीसरे स्थान पे अगर वी है तो ऊपर से तीसरे स्थान पे यू को रख देंगे, वेरीफाई हो गया आपका ये, एकदम सिंपल एकदम। वी को कहाँ रखा गया, थर्सडे को, नीचे से तीसरे स्थान पे कहाँ गया वी, तीसरे स्थान पे है, ऊपर से यू को तीसरे, तीसरे स्थान पे रखेंगे आप तो वेरीफाई हो गया। आगे बढ़ते हैं, अब कहता है कि अब हम अभी भी हमें क्या है कि हमारे पास इस वी या यू से जुड़ा हुआ जितना भी क्लू होगा वही काम आएगा। तो कहता है कि S buys on the adjacent day of U. फिर से देखो प्रोजेक्शन पैदा करने के लिए क्या कह दिया गया, एस जो होगा वो एडजेसेंट डेज में होगा, तो या तो एस यहाँ होगा या तो या एस यहाँ होगा। इसी को बोलते हैं पॉसिबिलिटीज इन पजल्स, कि अब संभावनाएं लेनी पड़ेंगी अपने को। हाँ, लेकिन वो भी तब लेनी पड़ती है खासतौर पर जब हम देखते हैं कोई कनेक्शन है क्या आगे। तो हमने कहा भाई एक और वेरीफाइंग क्लू है, वो असल में वेरीफाई, इसको हम असल में वेरीफाइंग क्लू बोलेंगे जो यहाँ पे दिया हुआ है, लेकिन इसके लिए बिल्ड करना पड़ेगा सवाल को। अभी बोलेगा T buys immediately before U. अब एक काम करना पड़ेगा अपने को, इस सिचुएशन में T buys immediately before Q यहाँ हो सकता है, यहाँ पे तो काम करते हैं अपन, जो उसने बोला एडजेसेंट वाला काम, उसका संभावना ले लेते हैं। S buys on adjacent days of U, S यहाँ रख लो, फिर यू और वी यहाँ करके एस यहाँ रख लो, यही दो संभावनाएं हो सकती थी। हमने कहा ठीक है, उससे कोई नुकसान हमारा फायदा कुछ हुआ क्या? तो हमने कहा हाँ थोड़ा सा फायदा हुआ। क्या? T buys immediately before U Q, that means T buys immediately before Q. हमेशा ध्यान रखिएगा पूरे सिटिंग अरेंजमेंट और पूरे puzzle में इमीडिएट वाले क्लू से ज्यादा इंपॉर्टेंट कोई क्लू नहीं होता है। इमीडिएट वाले क्लू से ज्यादा इंपॉर्टेंट कोई नहीं, बिकॉज वो बहुत काम का चीज होता है, ठीक है ना। तो वो बोलता है
हम समझ गए समझ जाओ हर बच्चा समझ जाएगा।
ऐसा है, अच्छा ठीक है। So T buys immediately before Q, ठीक है ना।
फिर शुरू से बता दो एक बार।
जॉर्डन कह रहे हैं कि हमको समझा दो, अगर हम समझ गए तो सब, सब समझ जाएँगे। <laughs> अब तो मैं सवाल बिल्ड कर चुका हूं, नेक्स्ट सवाल देख लिया जाएगा।
ठीक, नहीं नेक्स्ट का टाइम नहीं है, चलो आगे।
अच्छा ठीक है, तो T buys immediately before Q, ठीक है ना। हमने कहा इसका मतलब क्या होता है, इमीडिएटली का मतलब होता है लगातार, इसको लगातार ही रखना पड़ेगा। A sits immediately before B, T sits immediately before Q, या फिर T sits immediately after Q, कुछ भी आफ्टर बिफोर, लेकिन इमीडिएट वर्ड लगा दिया गया, तो लगातार दो जगह चाहिए अपने को वहां पे। अब तो इस प्लॉट पे हम देख रहे हैं कि लगातार दो जगह यहीं पे और कहीं है ही नहीं, तो टी क्यू यहीं बैठ सकता है। इसमें अभी भी दिख रहा है कि टी क्यू यहाँ भी हो सकता है, टी क्यू यहाँ भी। एक काम करेंगे, इसको अभी यूज नहीं करेंगे, हम थोड़ा वेट करते हैं। एक और बात कहा गया पी बाइज बिफोर are, तो एक काम करते हैं इसमें हम पी और आर को सेट ही कर लेते हैं, सब कुछ सेट हो गया इसमें। अब वेरीफाइंग लूप पढ़ते हैं और देखते हैं इस वेरीफाइंग क्लू के वजह से पढ़ने समझ में आएगा कि ये गलत होगा, अगर गलत होगा तो हम टी और क्यू को कहाँ रखना है भी समझ में आ जाएगा इस संभावना में। बोलता है number of person buys between P and U, जितने लोग पी और यू के मध्य में है, गैप ऑफ वन है यहाँ पर, उतने ही नंबर हमारे पास आर और टी में होना चाहिए। मैंने कहा आर और टी में भी उतना ही है, अब इसमें काम नहीं करेंगे हम लोग, उत्तर हमारा मिल चुका है, मतलब इसको नहीं छोड़ दीजिए। अब हमने देखा इसको बोलते हैं चालाकी, स्मार्टनेस कहते हैं। अगर यहाँ पे हम थोड़ा बैल बुद्धि लगाते हैं अगर यहाँ पे, तो क्या करते हैं, हम बोलते हैं अच्छा ठीक है, तो टी क्यू भाई एक बार यहाँ रख के देख लो, और फिर यू, देखो यहाँ पे यू हमारे पास है, ये एस है और वी है, और एक बार टी क्यू यहाँ रख लो, और अब वेरीफाइंग लूप पढ़ते हैं हम। तो यहाँ पे जो इतना जो पाँच सात सेकंड में एक्स्ट्रा खर्च किए, आवश्यकता नहीं थी। हमने कहा भाई ये काम करो, सब कुछ वही, जब टी क्यू यहाँ रखने का एक ही जगह था, तो बचा हुआ एक लाइन में क्या लिखा हुआ, पी बाइज बिफोर are, तो पी और आर रख लो। अब वेरीफाइंग लूप पढ़ लो, अगर इसमें आवश्यकता पड़ी तो भैया इसको काट के इसमें कर लिया जाएगा, नहीं तो भैया अपना उत्तर हो जाएगा, काम खत्म है। That is the thing. हमारे पास एक मिनट का वक्त है वैसे।
बस एक minute, that's it, thank you, bye bye, tata.
अच्छा
मुझे दरअसल नौ बजे पे क्लास लेनी है ना।
अच्छा अच्छा, ओके ओके ठीक है। तो हम देखो ये सीरीज ना कंटिन्यू रखेंगे, अभी डेली हम लोग पजल्स पे चर्चा करेंगे, आके पजल्स को सीखेंगे हम लोग बहुत बारीकी से। अगर आप जानते हैं कि आपको बारीकी से सीखना है तो आप आराम से आइए डेली सात बजे और आराम से सीखिए, डिस्कशन कीजिए, चर्चा कीजिए, गंभीर होइए puzzle में। ये चैप्टर ही गंभीरता का है कि इसमें हड़बड़ी में शोबाजी करके हुलहुला करके नहीं हो पाएगा कि लहरिया कट मार के नहीं सीख सकते आप इसको। कुल मिला के बात यह है, इसको सीखने के लिए आपको ऐसे हमने हमने क्या बात सीखा कि वेरीफाइंग लूप का क्या इस्तेमाल होता है, क्या काम करता है वो, कनेक्शन कैसे बिल्ड करते हैं, किसको पिक करना ही सीख रहे हैं अभी हम। अभी हम कल भी सेशन करेंगे तो कल भी ऐसा कुछ सीख रहे होंगे, कुछ सवाल, और सवाल का लेवल ग्रेजुअल होगा। आज जो सवाल का लेवल बढ़ता जाएगा, हल्का हल्का सवाल का लेवल, तो सीखना ईजी पड़ जाता है ये चीज़, ठीक है। बाकी जो क्वेश्चन होंगे हम कल डिस्कस कर लेंगे। और भी एक, एक सवाल मैं चाहता हूँ होमवर्क दे दूँ, आप एक बार इससे काम कीजिएगा, इस सवाल को आप सॉल्व कर लीजिएगा। ये सवाल आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है और प्लीज़ वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताया कीजिए, मैं कमेंट हमेशा पढ़ा करता हूँ। तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइए इस सवाल का करेक्ट उत्तर क्या है। इस सवाल का इनिशियल स्टार्टिंग जो है मतलब कि थोड़ा डिफरेंट है पहले दो सवाल से, ठीक है। इस सवाल का करेक्ट उत्तर क्या है जरूर बता दीजिएगा प्लीज़, ठीक है ना, ठीक है, कमेंट बॉक्स में। क्लियर, ठीक है, ठीक है, चलो तो कल आपने एक चीज़ देखा होगा कि कल हमने आ, कुछ ऐसा लॉन्च किया है, champion complete reasoning foundation batch pre plus mains. ये 2024 के तमाम एग्जामिनेशन के लिए है। और क्या-क्या मैंने इसमें फीचर्स ऐड किए हैं ये देख लीजिए आप एक बार, तो आपको समझ में आ जाएगा कि बस मतलब अगर आपको चाहिए कि भाई reasoning में मुझे कुछ ना सोचना पड़े, बस सर के क्लास में आ जाएं या इस बंदे के क्लास में आ जाएं और क्लास में जो भी सर कराएं उतना कर लें, और हम बहुत ज़्यादा लोड भी ना पड़े, बिकॉज छः महीने बनाया गया है तो बहुत तोड़ दिया गया है टॉपिक को, सब टॉपिक को, सब कुछ तोड़ तोड़ के रख दिया गया, खंडित को ना खंडित कर दिया गया टुकड़ों में बिल्कुल। तो ना आपको लोड पड़ेगा बहुत ज़्यादा, मुझे तो पड़ेगा बिकॉज मुझे बहुत इंटेंस समझाना पड़ेगा, बहुत रिसर्च करना पड़ेगा, बिकॉज हैंड रिटन नोट्स भी आपको प्रोवाइड करूँगा मैं वहाँ पे। क्या क्या चीज़ें प्रोवाइड कर रहा हूँ बैच में, आप ये देखिएगा कि मतलब कोशिश क्या है। Hand written notes, champions rank file, daily sub topic based मिलेगा आपको रैंक फाइल। ये रैंक फाइल कैसा होगा तो सब टॉपिक बेस्ड, टॉपिक बेस्ड नहीं, आप लेटर सीरीज पढ़ रहे हैं तो लेटर सीरीज के सवाल होंगे। आप जैसे डे बेस्ड puzzle जिस दिन पढ़ाई होगा उसमें सिर्फ डे बेस्ड का ही आपको मिलेगा पीडीएफ, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। लेकिन सब टॉपिक वाइज एक चीज़ आपको मैं ऐड किया मेरे पास, जो मुझे सबसे बेहतरीन लगा वो ये था, ये करने में मुझे सच में मेरा बैंड बजा है, sub topic wise app test. Sub topic भी नहीं, जिस दिन जो लेक्चर हुआ उसी दिन उसका टेस्ट। आपको शायद उसे नहीं देना चाहिए, ये भी मैं क्लास में बता दूंगा कि ये टेस्ट कब दीजिएगा, क्लास में बताऊंगा आपको मैं, लेकिन मैं डाल दूंगा उसी दिन टेस्ट उसका, क्योंकि भाई आपके डेट के के साथ अलाइंड रहेगा वो चीज़। फिर चैप्टर वाइज डाउट क्लास भी रहेगा, टॉपिक वाइज क्लास टेस्ट रहेगा, क्लास में क्लास टेस्ट, इसको क्लास टेस्ट बोल लीजिए आप, ऑफकोर्स क्लास टेस्ट यहाँ लिखा हुआ भी है। और फिर champions alumni meet Saturday Sunday में कर रहे होंगे हम लोग। मतलब मैं नहीं चाहता कि मैं दस बार आपको पढ़ाता रहूँ, मैं पहले बता रहा हूँ, मैं 2024 के लिए प्लान क्लियर है, मैं लिमिटेड क्लासेस लूँगा लेकिन बहुत सॉलिड क्लासेस लूँगा। तो ये टाइम नोट कर लीजिएगा, ये बैच का जो टाइम रख रहा हूँ वो सुबह ग्यारह से साढ़े बारह रख रहा हूँ इस बैच का टाइम। और ये मैं आपको अप्रैल तक नजर आऊँगा कि ग्यारह साढ़े बारह में क्लास में बैठा हुआ हूँ। पचास बैच नहीं पढ़ाऊँगा, बहुत कायदे से पढ़ाऊँगा, डेढ़ घंटे शिद्दत से यहाँ पे एक मेंस का बैच पढ़ा रहा हूँ, ऐसा कुछ बस। बाकी सेवन पी एम यहाँ मिल रहा हूँ आपको, ऐसा कुछ। तो इस टाइप से चीज़ें चल रही होंगी। Eleven to twelve thirty time fix कर लीजिए। मेरा रेफरल कोड है वाई वन डबल एट, इसका इस्तेमाल करके आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं अभी से ही। बैच की फ़ीस भी बहुत नॉमिनल रखी गई है, मैंने बहुत कम फीस रखी गई है। और ये क्लासेस शुरू हो रही हैं इक्कीस नवंबर से, लेकिन मैं एक, एक प्रॉमिस किया हूँ बच्चों से, जो भी बच्चे दिवाली, बिकॉज दिवाली के समय सब लोग कुछ ना कुछ दे रहे हैं बच्चों को, या फिर दुनिया में हर जगह चल रहा है कुछ ना कुछ ऑफर, हमारे Adda247 पे भी अलग से ऑफर चल रहा है आपके लिए। आ, कुछ ऑफर है यहाँ पे मुझे लगता है, अच्छा यहाँ पे लगा हुआ नहीं है, एक्स्ट्रा कुछ ऑफर है भाई अभी फिलहाल इस पर डबल वेल्ट, इस बैच पे डबल वेल्टी है, बैंक महापैक पे डबल वेल्टी है। तो मैंने कहा है बच्चों से कि अगर आप बैंक महापैक एनरोल करते हैं इस रेफरल कोड के जरिए तो मैं आपको दो महीने का रैंक फाइल दे रहा हूँ, या फिर आप अगर चैंपियन बैच में भी अगर एनरोल कर रहे हैं आप इस रेफरल कोड के जरिए तो ऑफकोर्स आपको मैं बैंक आपके दो महीने का रैंक फाइल अभी डलवा दूंगा। मतलब बैच स्टार्ट होने से पहले आपके पास रैंक फाइल मिल जाएगा आपको दो महीने का सॉलिड एक साथ। तो ये मेरा प्लान है, बाकी आप आवश्यकता अनुसार ही काम करें, ये ध्यान रखिएगा। बाकी कोई भी डाउट हो तो इस वीडियो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं मुझसे। दैट्स ऑल, आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ कल शाम सात बजे।